Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. आज के वीडियो में मैं आप सभी को ज्येष्ठ अमावस्या या ज्येष्ठ पूर्णिमा के दिन मनाए जाने वाली vat savitri vrat की पूजा विधि बताने वाली हूँ। ये व्रत कई लोग पूर्णिमा के दिन करते हैं और कई लोग अमावस्या के दिन। घर पर आप सरल तरीके से पूजन किस प्रकार से करें ये मैं आपको बताने वाली हूँ। ये सेम विधि अगर आप मंदिर में पेड़ के पास जाकर कर रहे हैं तो भी सेम तरीके से कर सकते हैं। सामग्री का वीडियो भी आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो पूजन आप अपने घर के अंदर, मंदिर के सामने, छत पर, आंगन में, जहाँ चाहें वहाँ कर सकते हैं। और पूजन करते वक्त आपका जो मुख है वो ईस्ट की तरफ होना चाहिए। तो या तो आपका मुंह ईस्ट की तरफ रखें या फिर वेस्ट की तरफ। तो इस प्रकार से सबसे पहले हम चौक मांडेंगे। आप आटे की, हल्दी की सहायता से, रंगोली पाउडर की सहायता से ये बना सकते हैं। तो इस प्रकार से पूरा सोलह श्रृंगार करें, नए कपड़े पहने या आपके साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े पहने, साड़ी पहने। और आपको पूजा ख़त्म होने तक तो व्रत रखना ही रखना है। कई लोग पूरे दिन का व्रत रखते हैं और कई लोग सिर्फ पूजा करने तक। तो आपके यहाँ का जैसा चलन हो आप वैसे करें, या फिर आप सिर्फ पूजा रखने तक व्रत रखेंगे तो भी पर्याप्त है। इसके बाद आपको एक पाटा लेना है। पाटे पर हम पीले रंग का या लाल रंग का कपड़ा बिछाएंगे। उसके बाद हमें एक लोटा जल लेना है, या फिर आप एक छोटे गमले में मिट्टी भरकर भी ले सकते हैं, या फिर आप जल की जगह अनाज भर सकते हैं। मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप एक लोटा जल भर के ले लें। उसके बाद हम उस पर स्वस्तिक बनाएंगे और चावल लगाएंगे और स्वस्तिक के दोनों तरफ हम दो दो लाइन भी बनाएंगे। तो हमारा जो कलश है इसमें हम कृत्रिम हमारा वट वृक्ष तैयार करेंगे। तो वट सावित्री पूजा से एक दिन पहले ही आपको ये टहनी तोड़कर ले आनी है और इसको आपको अपने कलश में लगा देनी है। ये हमारा घर पर ही वट के पेड़ का जो रूप है वो तैयार हो जाएगा। अगर आप पेड़ पर डायरेक्ट पूजा कर रहे हैं तो वो तो बहुत अच्छी बात है, या फिर आप इस प्रकार से घर पर भी पूजा कर सकते हैं। पेड़ में जो आप टहनी ला रहे हैं उसमें मिनिमम पाँच पत्ते होने चाहिए, उससे ज़्यादा हो तो और भी अच्छी बात है। इसी के साथ साथ हमें दो पत्ते अलग से भी ले लेने हैं। अब हम सबसे पहले दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो घी का, तेल का, जैसे भी दीपक आप चाहें, सबसे पहले आप दीपक प्रज्वलित करें। और दीपक प्रज्वलित करके सबसे प्रथम पूजनीय भगवान गणपति जी हैं तो उनका हम पूजन करेंगे। दीपक का भी पूजन करेंगे। दीपक पर हल्दी, कुमकुम, चावल अर्पित करेंगे। साथ ही साथ मैं इस बार आपको एकदम सरल विधि से पूजन दिखा रही हूँ। अगर आप चाहें तो इस पूजा में सत्यवान सावित्री जी को भी बना सकते हैं मिट्टी की सहायता से ही। और अब मैंने सुपारी के रूप में गणेश जी को विराजित किया है।
आप मूर्ति भी रख सकते हैं। तो सुपारी रूपी गणेश जी पर सबसे पहले मैं हल्दी, रोली, चावल अर्पित कर रही हूँ। इसके बाद गणेश जी को दुर्वा घास अर्पित करेंगे, फूल चढ़ाएंगे, जो भी फूल आपको मिल जाए, और उसके बाद नमस्कार करेंगे। अब हम जो है वट के गहने पहनेंगे। तो सभी सुहागिन स्त्रियां इस व्रत को करती हैं। सावित्री माँ ने भी ये व्रत किया था और तब उन्होंने अपना जो श्रृंगार है वो वट वृक्ष के यानी बरगद के पेड़ के, बड़ के पेड़ के पत्तों से ही किया था। तो इस प्रकार से जो पत्ता है उसे आपको गहने बनाकर पहनने होते हैं। आप छोटा सा पत्ता का टुकड़ा, पत्ते का छोटा सा टुकड़ा लेकर हाथ में बांध सकते हैं चूड़ी की तरह। ऐसे जो मैंने आपको सामने बनाना दिखाया, इसे आप अपने जूड़े में लगा सकते हैं, गले में पहन सकते हैं। और एटलीस्ट जब तक आप पूजा कर रहे हैं तब तक तो आपको पहनना ही है। उसके बाद अगर दिन भर पहनना पॉसिबल ना हो तो पूजा के बाद उतार कर आप रख लें, अपने पास रख सकते हैं, अपने पल्ले में बांध सकते हैं, अपनी पॉकेट में रख सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले दूध में जल मिलाकर उससे हम हमारे वृक्ष को सींचेंगे। तो मिट्टी में हो या जल में लगाया हो, जैसे भी हो आप उसे सींचें। उसके बाद हम सबसे पहले हल्दी, हल्दी का तिलक इस पूजा में ज़रूर से करना चाहिए। तो हल्दी और रोली से हम तिलक करेंगे। तो पांच टिक्की रोली की मैंने लगाई है और पांच टिक्की हल्दी की। तो इस प्रकार से आप चंदन भी लगा सकते हैं। हम हल्दी रोली की टिक्की जो है अर्पित करेंगे। कलश के कंठ में भी आपको मोली बांध लेनी है। अब इसके बाद जो है हम हमारा जो वट वृक्ष है या वट वृक्ष की टहनी है उन पर लाल रंग या पीले रंग का कपड़ा अर्पित करेंगे, पीले रंग की चुन्नी अर्पित करेंगे। तो कपड़ा या चुन्नी जो भी आप लेना चाहें, ब्लाउज पीस भी आप ले सकते हैं, साड़ी जो भी आप लेना चाहें, या एक छोटी सी चुन्नी भी काफ़ी है, वो चढ़ाएंगे। और फूल फल सब हम अर्पित करेंगे। तो सबसे पहले मैंने फूल चढ़ाए हैं, जो भी फूल आपको मिल जाए वो फूल आपको अर्पित करने हैं। और फल फूल अर्पित करने के बाद अब यहाँ पर आपको बारह चने लेने हैं। बारह भीगे हुए चने हैं ये, एक रात पहले आप भिगा दें। अगर अंकुरित लेते हो तो दो दिन पहले भिगा दें, वो अंकुरित हो जाएंगे। इसके बाद आपको फलों में आम विशेष रूप से लिया जाता है, आम, खरबूजा, कई लोग हाथ वाला पंखा लेते हैं, तो वो आपको लेने हैं। अगर आप सामने चढ़ा रहे हैं तो सामने चढ़ाएं, वरना आप जो कलश है उसके अंदर भी चढ़ा सकते हैं। दोनों में से किसी भी एक जगह चढ़ाएं। इसके बाद हम जो है अब परिक्रमा करनी है जो विशेष होता है। तो अगर आपने घर पर टहनी लगाई है तो परिक्रमा आप किस प्रकार से करें। कच्चा सूत या कलावा आपको लेना होता है। अगर हम मंदिर में जाते हैं तो पहले तो दोनों चीज़ें साथ में कर लेते हैं, परिक्रमा भी और जो सूत लपेटना होता है वो भी। पर अगर आप ऐसे घर पर कर रहे हो तो पहले तो आप जगह पर बैठे बैठे ही मिनिमम सात बार और ज़्यादा से ज़्यादा जितनी बार आप 108 बार, 101 बार, जितनी बार आप परिक्रमा करना चाहें कर सकते हैं। मिनिमम सात बार तो करें ही करें। इसे ऐसे सात बार घुमाकर जो आपका कच्ची सूत का गोला है वो वहीं रख देना है। मोली से किया हो तो सेम कर, सेम वैसे ही करना है आपको। फिर आपको अपनी जगह पर खड़े होकर ही सात बार परिक्रमा करनी है, यानी खुद के ऊपर ही, मतलब जहाँ पर खड़े हैं वहीं पर सात बार परिक्रमा कर लें। और इसके बाद आपको बड़ मावस की कहानी, बड़ मावस की कहानी के बाद गणेश जी की कहानी करनी है और फिर सुहाग का सामान अर्पित करना है। तो आप मिनिमम पाँच सुहाग के सामान की चढ़ा सकते हैं, सोलह श्रृंगार चढ़ा सकते हैं। दोनों ही वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी कि आप श्रृंगार के सामान में क्या अर्पित करें। अब आपको पूजा उठानी कैसे है, तो जब आप अगले दिन ये पूजा उठाएंगे, फल प्रसाद जो हमने अर्पित किया है वो तो आप सेम डे यूज़ कर लें, फूल भी सेम डे हटा दें शाम को। और जो सुहाग का सामान है वो थोड़ा सा कुछ र-, खुद रखें, थोड़ा सा बांट दें। इसके बाद गणेश जी सु-, जो सुपारी के रूप में बनाए हैं वो वापस अपने मंदिर में रख लें। ये जो हमारी टहनी है, ये टहनी को जहाँ से आप लाए थे उसी पेड़ के पास रख कर आ सकते हैं और भूमि विसर्जन कर सकते हैं। पर जहाँ पर बरगद का पेड़, जिन, जिस पेड़ की आप ये टहनी लाए होंगे वो वहीं पर आप रख कर आ सकते हैं। और ये जो कच्चा सूत का गोला है ये भी आप वहीं पर रख दें और चुन्नी जो है वो भी वहीं पेड़ पर चढ़ा दें। तो इस तरीके से आपको ये जो वट वृक्ष की टहनी है इसका विसर्जन करना होगा। समझ लीजिए पेड़ पर नहीं जा पा रहे तो कोई भी पेड़ के नीचे गार्डन में साफ जगह देखकर आप ये टहनी को वहाँ रखकर आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ भी आपको साफ सुथरी मिट्टी धरती मिले वहाँ पर आप ये रख सकते हैं। और इस प्रकार से आपका जो पूजन है वो कंप्लीट हो जाएगा। प्रसाद जो चढ़ाया है वो आप खुद ग्रहण कर सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो और वो जो जल है कलश का वो आप पौधों में डाल दें। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से।